सम्मान गार्ड जनरल सैल्यूट सलाम में सर। सम्मान गार्ड बाजू सर।
पूर्णिया में प्रक्षेत्र के नए आईजी shivdeep lande ने आज प्रभार ग्रहण कर लिया है। इस मौके पर निवर्तमान डीआईजी विकास कुमार ने उन्हें अपना प्रभार बतौर आईजी दिया। इस दौरान पूर्णिया पहुंचने पर shivdeep lande का भव्य स्वागत किया गया और गार्ड ऑफ ऑनर की सलामी दी गई। मौके पर पत्रकारों से बात भी shivdeep lande ने की है। सबसे पहले हम आपको सुनाते हैं shivdeep lande क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
सर, पूर्णिया में दूसरी बार आप आए हैं और अब आईजी के रूप में आए हैं।
हाँ,
आईडी थोड़ा सा नीचे कर।
बोले क्या?
जी जी।
हाँ, जो शासन द्वारा जो निर्णय लिया गया है और मुझे यहाँ पे नियुक्ति की गई है आ, पुलिस महानिरीक्षक के तौर पे, तो उसी का चार्ज लेने आया था। और मुझे काफ़ी खुशी इसलिए भी है कि मैं विकास जी से चार्ज ले रहा हूँ। विकास जी मेरे साथ में ए एस पी थे वहाँ पे फारबिसगंज में जब मैं अररिया का एस पी था, और काफ़ी पुरानी यादें यहाँ पे ताज़ा हो गई। काफ़ी अच्छा अधिकारी थे और मुझे तो कोई डाउट नहीं कि इन्होंने प्रशासन और सब कुछ अच्छे से संभाला होगा, बस उसी को आगे कैरी ऑन करना है मुझे। और उपेन भी मेरे साथ जो एस पी पूर्णिया है, ये काम सहरसा में एस पी के तौर पे काम किया है, तो मुझे लगता है कि कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, कोई कुछ नया करने की चीज़ है नहीं, जो अभी लीगेसी चल रही है उसी को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। आ, और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अब मुझे देखना पड़ेगा, आप बोल रहे कि आप दोबारा यहाँ आए हुए, तो उस वक्त जब आया था एक डिकेट हो गया, एक दशक हो गया, एक दशक के बाद मैं यहाँ आया हूँ। तो हर जिला का क्राइम का पैटर्न देखना पड़ेगा, क्राइम पैटर्न के साथ साथ नए जो ट्रेंड्स है क्राइम्स के वो देखने पड़ेंगे, कुछ नए क्रिमिनल्स के गैंग्स कुछ यहाँ पे आए के वो देखने पड़ेंगे। तो अब डिस्ट्रिक्ट वाइज मैं जाऊँगा और वहाँ पे मीटिंग के बाद सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। कटिहार के एस पी जितेंद्र भी आया है साथ में, उससे भी डिस्कस हो रहा था, स्पेशली दियारा के इशू के बारे में और जो वहाँ पे लास्ट ईयर कुछ घटनाएं हो गई उस संबंध में। तो समय के साथ सारी चीज़ें होगी। आपको कुछ सवाल है तो पूछ सकते हैं।
आपकी कार्यशैली सर कुछ अलग रही है, आगे क्या प्रायोरिटी होगी?
नहीं, आ, मैं हमेशा जो संस्था होती है हमारी, एक संस्था का जो एक पिरामिड होता है, हायरार्की जो होती है, उसमें बिलीव करता हूँ। और एस पी की जो एक है, पुलिस अधीक्षक एक संस्था है, एस डी पी ओ भी एक संस्था है, थाना का जो थानेदार होता है वो भी एक संस्था है। तो हमेशा मेरा फोकस रहा है कि उस संस्था को स्ट्रेंथन करना, उसको ताकत देना। तो जो मेन जिला का काम जो crime control and law and order का है वो एस पी के जिम्मे रहता है। तो मेरी यहाँ पे ये भूमिका रहेगी कि मैं एस पी के साथ खड़ा दिखूँ, उनको गाइडेंस दूँ और एक अभिभावक की तरह उसको जो दिशा निर्देश है उसके अकॉर्डिंग उनको समय समय पे अवगत कराऊँ।
और कुछ ऐसा इशू होता है कि जो इंटर स्टेट या इंटर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड है तो उसमें कोऑर्डिनेशन के तौर पे काम करूँ।
ये इंटरनेशनल बॉर्डर भी है पूर्णिया प्रमंडल, तो वहाँ पर कैसे?
नहीं, मैं अररिया में एस पी के तौर पे था, तो मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। और सहरसा में भी मैं डी आई जी के तौर पे काम किया था, तब भी सुपौल बॉर्डर का था। तो आ, मेरे लिए नेपाल, अभी भी मैं जहाँ से आया हूँ मुजफ्फरपुर से, वहाँ पे सीतामढ़ी का बॉर्डर था पचानवे किलोमीटर का, तो मेरे लिए नई बात नहीं है। लेकिन अभी देखना पड़ेगा कि बहुत सारे जो टाइम एंड जो समय के साथ बहुत सारे बदलाव हुए हैं, तो उसको भी देखते हैं यहाँ पे।
सर आखिरी सवाल है कि आप जहाँ भी रहे, अपराध और अपराधी दोनों आपका नाम सुनते ही थर थर कांपते थे, वो एक्शन मोड दिखाई देगा यहाँ?
नहीं, एक्शन मोड वगैरह नहीं होता है, हर कोई अपना फ़र्ज़ निभाता है। फ़र्ज़ निभाने का आप लोगों का वो तरीका है कि आप उसको कैसे लेते हैं, तो बस ये आप लोगों की छवि गढ़त का गढ़ने का एक तरीका होता है। बाकी तो हर कोई पुलिस वाला वो अपना ड्यूटी निभाता है, अपना कर्तव्य करता है, उसमें कोई नहीं।
सर छो सर छोटे छोटे बच्चे स्मैक के शिकार हो रहे हैं।
हाँ, ये ये काफ़ी अच्छा सवाल आपने पूछा है। और, और मैं मुंबई में डेपुटेशन पे गया था तो एंटी नारकोटिक सेल का इंचार्ज था वहाँ पे, बाद में ए टी एस में भी मैंने काम किया वहाँ पे। तो ड्रग का वहाँ पे सीनियरो कुछ डिफरेंट था। जब मैं वहाँ पाँच साल के बाद यहाँ पे आया हूँ और सहरसा में डी आई जी के तौर पे जब क्राइम का एक पैटर्न में एनालिसिस कर रहा था, स्पेशली सी एस पी जो संचालक होते उनकी लूट, बाद में जो रोड के जो क्राइम होते थे, उसमें एक बात, और अभी भी मुजफ्फरपुर में भी एक बात जो एक प्रखरता से सामने आई थी कि जो यंगस्टर्स हैं, आप साल से लीजिए सोलह से लेके बाईस साल तक जो नए लड़के हैं वो कहीं ना कहीं स्मैक पीकर अपराध को अंजाम देते हैं। तो ये काफ़ी एक सेंसिटिव इशू है। और इसका और एक दूसरा पहलू ये भी है कि ओपन से बात हो रही थी तो ऑलमोस्ट उसमें तो उद्भेदन तो हो चुका है, बात और अरेस्टिंग की है तो वो अभी समय के साथ हो जाएगी, आपको रिजल्ट दिख जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और जो अभी प्रिंस भाग गया वहाँ से पी एम सी एच में, पी एम सी एच में उसमें भी आपको समय के साथ रिजल्ट पता चल जाएगा कि पी एम प्रिंस के साथ क्या हुआ है।
ठीक है सर।
तो सुना आपने, shivdeep lande ने कहा कि उनकी प्राथमिकता सभी जिलों के एस पी के साथ कोऑर्डिनेशन बनाकर चलने, अपराध को नियंत्रित करने और इंटरेस्टेड अपराध में कोऑर्डिनेशन करने की होगी। उन्होंने कहा कि अपराध और अपराधी दोनों के तरीके बदल गए हैं, इस पर अध्ययन करने की जरूरत है। shivdeep lande ने कहा कि आज युवा पीढ़ी स्मैक के नशे में अपराध करती है, उन्हें अपराध का मकसद पता नहीं होता। बता दें कि बिहार सरकार के गृह विभाग की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक मुजफ्फरपुर क्षेत्र के आई जी के पद पर तैनात shivdeep wamanrao lande का ट्रांसफर किया गया है। उन्हें पूर्णिया का आई जी बनाकर भेजा गया है। लांडे के पास छपरा के डी आई जी का जिम्मा भी था, जहां डी आई जी के रूप में दो हज़ार दस बैच के I P S Nilesh Kumar की तैनाती की गई है।
दो हज़ार छह बैच के I P S अधिकारी shivdeep wamanrao lande को पूर्णिया क्षेत्र का पुलिस महानिरीक्षक यानी आई जी नियुक्त किया गया है। सीमांचल की जनता उनसे काफी उम्मीदें लगाए बैठे हैं। सभी उनके कार्यभार संभालने के बाद एक्शन के इंतजार में हैं। कारण स्पष्ट है कि सीमांचल के लोग पिछले कुछ अरसे से अपराध से त्रस्त हैं। लोकसभा चुनाव के बाद से अपराध के ग्राफ में अचानक तेजी आ गई है। इस अंतराल के दौरान चोरी, छीनतनई ही नहीं, लूट और हत्या तक के मामले हुए हैं। कानून का इकबाल इस कदर कमजोर हुआ है कि कस्बा नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष की हत्या के अलावा अब अररिया के सांसद को भी जान से मारने की धमकी मिलने लगी है। बांग्लादेशियों के घुसपैठ का मामला पुराना है। बांग्लादेश में नए सियासी अफसाने के बाद बॉर्डर एरिया में भी सख्ती की जरूरत है। नेपाल से तस्करी का मामला पुराना है। सीमांचल के करोड़ों आबादी को shivdeep lande से इसीलिए भी आस है क्योंकि वह सीमांचल के लिए पुराने हैं। सीमांचल के भूगोल से वह वाकिफ हैं। अपराध के तौर तरीके को वह भली भांति समझते हैं क्योंकि लांडे पूर्व में अररिया के एस पी रहे थे। उसी वक्त उन्होंने पूर्णिया और किशनगंज एस पी का अतिरिक्त प्रभार भी संभाला था। पूर्णिया के एस पी का प्रभार संभालते उन्होंने कुछ ऐसे कारनामे किए थे जिसकी चर्चा आज भी हो रही है। बताया जा रहा है कि उन्होंने अवैध रूप से संचालित बैरियर को बंद कराया था। आलोक राज के नए डी जी पी बनते ही लांडे की सीमांचल में तैनाती की गई है। मंशा साफ है। इसके लिए पूर्णिया प्रक्षेत्र में डी आई जी के स्थान पर एक बार फिर से आई जी का पोस्ट भी क्रिएट किया गया है। तिरहुत प्रक्षेत्र मुजफ्फरपुर के आई जी shivdeep wamanrao lande को पूर्णिया का आई जी बनाया गया है। पूर्णिया प्रक्षेत्र के नव पदस्थापित आई जी shivdeep wamanrao lande सुरेश चौधरी के बाद यहां तीसरे आई जी होंगे। पूर्णिया के पहले आई जी विनोद कुमार के कोरोना से निधन के बाद सुरेश चौधरी यहां के आई जी बनाए गए थे। सुरेश चौधरी के बाद पूर्णिया में डी आई जी की पदस्थापना की गई और विकास कुमार को रेंज का डी आई जी बनाया गया था। सीमांचल के चारों जिलों में हालिया कुछ महीनों में अपराध और अपराधी पुलिस को चुनौती देने लगे हैं। पूर्णिया में व्यवसायी गोपाल यादव का हत्याकांड की गुत्थी अभी तक नहीं सुलझी है। कस्बा नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष की हत्या कर दी गई। तनिष्क लूटकांड मामले में भी पुलिस अभी तक कुछ खास नहीं कर पाई है। कमोबेश कटिहार, अररिया, किशनगंज में भी अपराध में तेजी ही आई है। सीमांचल में अपराध को कम करने के लिए सिंघम के कदम का लोगों को इंतजार है। पूर्णिया से रोहित की ये रिपोर्ट है। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।